10 अप्रैल 1912 को 2200 से ज़्यादा लोगों को एक दिल दहलाने वाले सफ़र पर लेकर लग्जरी स्टीमशिप titanic ब्रिटेन के साउथ हैम्पटन से न्यूयॉर्क सिटी के लिए रवाना हुआ। उस शिप में उस समय के कई फेमस सेलिब्रिटीज़ मौजूद थे। titanic लहरों को चीरते हुए आगे बढ़ रहा था। titanic के बारे में कहा जाता था कि ये कभी डूब नहीं सकता। सफ़र में अभी कुछ ही दिन गुजरे थे कि 14 अप्रैल 1912 की रात ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर 53,200 टन का ये जहाज़ एक आइसबर्ग से टकरा गया, जिसके बारे में दावा किया जा रहा था कि ये अनसिंकेबल है। वो देखते देखते समंदर के आगोश में समा गया। उस हादसे में करीब 1500 लोग मारे गए और जो बच गए उनके पास रह गई एक दर्द भरी कहानी और दुनिया के सामने आई एक अनसॉल्व मिस्ट्री। आखिर इसके डूबने की वजह क्या थी या फिर एक मानव निर्मित गलती का शिकार बना। अपने अंदर अनेकों राज छिपाए titanic आज भी अटलांटिक महासागर की गहराइयों में मौजूद है। हर साल कई लोग करोड़ों खर्च करके समंदर के अंदर अपने अपने सवालों के जवाब ढूँढने निकलते हैं। दरअसल 16 जून को Saint George Newfoundland research and expedition ship Ocean Gate company की Titan submarine पाँच लोगों को लेकर टाइटन titanic के रैकेज यानी मलबे को दिखाने निकलती है। 18 जून को Titan submarine अपनी जर्नी को स्टार्ट करती है। दो घंटे बाद ही Titan submarine का कॉन्टैक्ट अपने कंट्रोल रूम से टूट जाता है। उसके बाद search and rescue operation start हुआ। navy एंड कंपनी ने इस ऑपरेशन को स्टार्ट किया। तीन दिनों तक चले इस ऑपरेशन के बाद सबमरीन में सवार सभी लोगों को डेड डिक्लेयर कर दिया गया। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे ये हादसा कैसे हुआ और मारे गए लोग कौन थे। 1912 में डूबे titanic के मलबे को देखने पहुँची Titan submarine में सवार सभी पाँच बिलियनर्स की डेथ हो गई है। कई दिनों से सबमरीन की तलाश में navy एंड costguard की टीम लगी हुई थी। रिपोर्ट्स के मुताबिक 22 जून को सबमरीन का रैकेज titanic के पास मिला, जिसे कनाडा के यूएवी ने रिकवर किया है। मलबे के मिलने के बाद एक्सपर्ट्स की टीम ने डिटेल रिपोर्ट्स के लिए रिसर्च करना स्टार्ट कर दिया है। वहीं ओशियन गेट कंपनी ने मारे गए लोगों के प्रति अपनी श्रद्धांजलि व्यक्त की है। इस हादसे में मारे गए कंपनी के founder and CEO Stockton Rush भी शामिल थे। ये एक सबमरीन 18 जून को अपने सफ़र पर निकली और दो घंटे बाद ही इससे कॉन्टैक्ट टूट गया। जिस टूर पर यह सबमरीन निकली थी वो करीब आठ घंटे का होता है, जिसमें दो घंटे का समय titanic तक पहुँचने में लगता है। वहीं चार घंटे titanic का नज़ारा दिखाती है। वहीं इसे रिटर्न होने में भी दो घंटे का समय लगता है। जैसा कि हमने बताया, दो घंटे बाद उसका कनेक्शन कंट्रोल रूम से टूट गया। इसका मतलब ये लगभग रैकेज के आसपास पहुँच चुकी होगी। कुछ रिपोर्ट्स की माने तो करीब आठ घंटे बाद यूएस costguard को इसका पता चला और सर्च ऑपरेशन चालू किया गया। यूएस costguard के ऑफिसर के मुताबिक ये काफ़ी डिफ़िकल्ट ऑपरेशन था, जिसे पानी के अंदर कम विजिबिलिटी, मिलियंस ऑफ माइल्स में फैला अटलांटिक ओशियन। सर्च टीम ने सोनार टेक्नोलॉजी का यूज़ करके इस सबमरीन का पता लगाया। इस सबमरीन में सवार सभी पांचों लोग वेल नोन बिलियनर्स थे। ओशियन गेट के सीईओ स्टॉकटन रश, एंगो के vice president and chairman Shahzada Dawood और उनके बेटे सुलेमान दाऊद और बिजनेसमैन हमीश हार्डिंग और कैप्टन पॉल हेनरी इस सफ़र पर गए हुए थे। हादसे की वजह की बात करें तो कैटास्ट्रोफिक इम्प्लोजन को बताया जा रहा है। कैटास्ट्रोफिक इम्प्लोजन में एक सबमरीन की हालत ऐसी होती है जैसे एक बोतल की सारी हवा सक करने के बाद एक बोतल की हालत हो जाती है।